दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक ड्रामा डिस्कस करेंगे, सुजन हिल का drama on the face of it. दोस्तों, ये एक कंटेम्प्रेरी ड्रामा है और मैं आपको बता दूं इसकी सेटिंग रखी गई है रूरल इंग्लैंड में, कंट्री साइड का इंग्लैंड। और ये बड़ा कमाल का ड्रामा है दोस्तों, ये मैंने अपने स्कूल में पढ़ा था। इन्होंने सिर्फ 19 साल की एज में अपनी एक नोवेल लिख दी थी। कमाल है, काफ़ी कुछ सीखना चाहिए। यहाँ मैं तेईस चौबीस का हो गया हूँ, अब जाके राइटिंग शुरू की है। दोस्तों I hope आपको कल की स्टोरी पसंद आई होगी। अगर आई है तो ऊपर मैंने वोटिंग करवाई है, इसमें वोट दीजिए जाकर के। आगे और भी स्टोरीज लिखेंगे, अगर आप चाहते हैं तो ऊपर वोट कीजिए। और फिलहाल ये ड्रामा डिस्कस करते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग ड्रामा है, शुरू करते हैं। मिस्टर लैम नाम के एक आदमी का गार्डन था। ये चिड़िया और दूसरे बर्ड्स की आवाज़ें आ रही होगी आपको। तो डेरी नाम का एक लड़का इस गार्डन में एंटर हुआ। उसके पैरों की आवाज़ आ रही है चलने की, वो घास में कैसे चलता हुआ आ रहा है। फिर वो रुका, फिर वो चलने लगा और झाड़ियों के इतना पास आ गया। तभी मिस्टर लैम ने बोला डैरी को देखकर, बोले बेटा एप्पल से बच के। वो थोड़ा सा चौंक गया। क्या, कौन है वहाँ? मिस्टर लैम, मिस्टर लैम नाम है बेटा मेरा। क्रैब एप्पल से थोड़ा बच के रहना, शायद तुम गिर जाओ। सॉरी सर, मुझे नहीं पता था यहाँ पर कोई रहता भी है। मैंने सोचा ये खाली जगह है। कोई बात नहीं, सब ठीक है, तुम इतना डर क्यों रहे हो? सर मैंने सोचा ये घर खाली है, यहाँ कोई नहीं रहता। हाँ तो सही सोचा, घर खाली ही है, मैं गार्डन में हूँ, मेरा घर खाली है अभी। डैडी थोड़ा डर कर बोला, शायद मुझे यहाँ से जाना चाहिए। जाओ, लेकिन याद रखना मैंने तुम्हें यहाँ से नहीं भेजा। मुझे कोई तकलीफ़ नहीं है तुम मेरे गार्डन में रहो या ना रहो, ये दरवाजे सबके लिए खुले हैं। तुम ही दीवार कूद कर आ रहे थे, दरवाजे से भी आ सकते थे बेटा। तो मतलब आपने मुझे दीवार कूदते हुए देखा? हाँ तभी तो बोल रहा हूँ, दरवाज़ा सबके लिए खुला है। देखिए सर, मैं यहाँ पर कोई चोरी करने नहीं आया। मैंने ऐसा तो नहीं कहा, तुम इतने छोटे नहीं हो कि फलों की चोरी करो। मैं सिर्फ गार्डन के अंदर आना चाहता था। हाँ तो आ गए ना बेटा। शायद आप जानते नहीं मैं कौन हूँ। तुम बारह तेरह साल के लड़के? चौदह साल का, डैडी बोला। चलो मैं चलता हूँ, गुड बाय। डरो मत बच्चे, तुम इस गार्डन में रह सकते हो, तुम्हें कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन सर मैं डर नहीं रहा, लोग मुझसे डरते हैं। अच्छा क्यों डरते हैं? बस हर टाइप के लोग मुझसे डरते हैं और मुझे दिखता है कि वो कैसे मुझे देखकर एक्टिंग करते हैं। क्या दिखता है? बस मुझे दिखता है कि वो मुझे देखकर क्या सोचते होंगे। तो बताओ ना, वही पूछ रहा हूँ, क्या सोचते होंगे? जैसे अभी आप सोच रहे हैं मेरे फेस की तरफ देखकर कि कितना भद्दा चेहरा है। आपको मुझ पर तरस भी आ रहा होगा नहीं? लेकिन आपको मुझ पर तरस खाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं देख सकता हूँ कि अभी आप मेरे फेस को देखकर डरे हुए हैं। कभी-कभी मैं भी डर जाता हूँ खुद ही के फेस को देखकर मिरर में।
इस लड़के का आधा फेस जला हुआ है, इसलिए ये बोल रहा है ऐसा। नहीं, लेकिन मुझे तुमसे डर नहीं लग रहा। वो टॉपिक को चेंज करते हुए बोलते हैं कि शाम होती देखो यहाँ पे मैं अभी सीढ़ी लगाऊँगा, स्टिक लाऊँगा, एप्पल तोड़ूँगा, उसकी जेली बनाऊँगा। ये सितंबर का महीना कितना अच्छा होता है ना। ऑरेंजेस को देखो कितने गोल्डन लग रहे हैं। तो मेरी हेल्प करोगे? आप बात क्यों पलट रहे हो, सब्जेक्ट क्यों चेंज कर रहे हो? आप मुझसे पूछ क्यों नहीं लेते जो आपके मन में है? क्यों आप नाटक कर रहे हो? पूछो ना। अरे भाई, अगर तुम चाहते हो तो बता दो। तुम चाहते हो अगर मैं पूछूं तो बता दो कैसे जला तुम्हारा फेस? देखकर तो लग रहा है आग में जल गया होगा। नहीं, आग में नहीं जला, मेरे आधे चेहरे पर एसिड गिर गया था। एसिड की वजह से मेरा आधा चेहरा ख़त्म हो गया। वो एसिड मेरे आधे चेहरे को खा गया और मुझे भी। ये आगे भी ठीक नहीं होगा। ऐसा तो नहीं है। पता नहीं सर, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे आप मेरी बात में इंटरेस्टेड ही नहीं हो। नहीं बेटा, मैं हर एक चीज़ में इंटरेस्टेड हूँ। इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं सब चीज़ों में। देखो दीवार के पास तुमको क्या दिख रहा है? वो बोला कचरा दिख रहा है। कचरा दिख रहा है? ढंग से देखो। हम्म, घास है, चीज़ें पड़ी हैं, जंगली पेड़ हैं, वीड्स वगैरह जिनको हम बोलते हैं, जंगली घास है। हाँ, वो कुछ लोगों को जंगली घास लगती है, लेकिन वहाँ पर फल फूल वगैरह सब हैं, हर्ब्स हैं और भी जंगली पेड़ पौधे मैं उगाता हूँ, अपने से खुद से उगाता हूँ। क्योंकि हमको क्या हक है किसी एक टाइप की घास को जंगली बोलने का और दूसरी टाइप की घास को अच्छी बोलने का? क्या फ़र्क है दोनों में? मतलब दोनों टाइप की घास में क्या फ़र्क है? दोनों लिविंग बींग्स हैं, ग्रो करती है मेरी तुम्हारी तरह, तो क्यों हम उनको अलग बोलें? तो डैरी बोला हम दोनों सेम नहीं है सर। अच्छा कैसे? मैं बूढ़ा हूँ, तुम जवान हो, तुम्हारा फेस जला हुआ है, मेरा एक पैर नकली है, तुम वहाँ खड़े हो, मैं बैठा हूँ, यही फ़र्क है दोनों में। अब यहाँ पे हमें एक और चीज़ पता चली कि मिस्टर लैम का एक पैर नकली है, टिन का बना हुआ है। लेकिन आपका ये पैर नकली क्यों है? टूट गया था सालों पहले। कुछ बच्चे मुझे चिढ़ाने के लिए लैम्बी लैम बोलते हैं, लंगड़ा लैम। तुमने सुना नहीं क्या? और ये नाम मुझे सूट भी करता है, मैं लंगड़ा हूँ तो लंगड़ा ही बोलेंगे, लेकिन ये नाम सुन के मैं चिढ़ता नहीं। लेकिन आप पैंट्स पहनकर इसको ढक लो ना, किसी को दिखेगा नहीं तो कोई बोलेगा नहीं, लोग घूरेंगे भी नहीं। लेकिन लोग खुद ही थक जाते हैं, घूरना खुद ही बंद कर देते हैं, तो मैं क्यों ढकूं अपने पैर को? क्योंकि और भी चीज़ें हैं देखने लायक मेरे पैर के अलावा। हाँ, जैसे मेरा चेहरा, बड़ा नेगेटिव बच्चा है यार। आपका पैर नहीं देखेंगे तो मेरा चेहरा देखेंगे। नहीं नहीं बच्चे, एप्पल्स देखेंगे, वीड्स देखेंगे, सीढ़ी देखेंगे, सिर्फ तुम्हारा चेहरा ही क्यों देखेंगे? हर इंसान का पॉइंट ऑफ व्यू अलग अलग होता है। तो डैरी बोला आपने ब्यूटी एंड द बीस्ट की कहानी सुनी है? उसमें क्या हुआ था? एक प्रिंसेस के किस करने के बाद वो बीस्ट, बुरा सा आदमी, हैंडसम बन गया था। लेकिन सर मेरी कहानी ऐसी नहीं है ना, मुझे तो मेरी माँ के अलावा कोई और किस भी नहीं करेगा, और मेरी माँ भी सोच समझ के किस करती है, मेरे आधे चेहरे पर जो जला हुआ नहीं है, तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता मुझे कोई किस करे या ना करे। लेकिन बच्चे मैं देख सकता हूँ तुम्हें बहुत फ़र्क पड़ता है।
तुम्हारा भी तो मन करता होगा ना किसी को किस करने का। क्या मतलब लड़कियां, ब्यूटीफुल गर्ल्स, तुम्हारा मन नहीं करता? लेकिन कौन मुझे करने देगा? अब इसी चेहरे के साथ जीना यही सच है। हाँ, लेकिन इस चेहरे से तुम दुनिया को तो देख सकते हो ना, दुनिया का चेहरा तो देख सकते हो। अरे आपको क्या पता, आप गए हो कभी वर्ल्ड में बाहर? इस गार्डन से तो बाहर निकलो आप अपने। अच्छा, आपके उस पैर में दर्द होता है क्या अभी? नहीं नहीं, जब टूटा था तब तो हुआ होगा ना। हाँ, तो जहाँ से ये टेन से जुड़ा हुआ है वहाँ पर दर्द होता है क्या? हाँ होता है, कभी कभी बरसातों के सीज़न में होता है, लेकिन ज़्यादा नहीं होता। आपको पता है, लोगों ने बहुत बार मुझे सलाह दी है कि तुम अच्छा सोचो, ऐसे सोचो कि तुमसे भी बुरी हालत में लोग हैं, ऐसा सब कुछ वो राय देते रहते हैं। हाँ तो ये सब सच है, उन्होंने क्या गलत बोला? नहीं, मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि एक तरफ तो वो सलाह देते हैं, दूसरी तरफ वो खुद ही बातें करते हैं। अब मैंने बस स्टॉप पर दो औरतों को बातें करते सुना था मेरे फेस के बारे में कि मेरा फेस कितना टेरेबल है। वो ये चीज़ें क्यों बोल रही थी? इसका मतलब तुम जो कुछ भी सुनते हो सब मान लेते हो। नहीं, बड़ा बुरा लगता है, क्या करूँ? हो सकता है उनका इंटेंशन कुछ अलग हो, लेकिन मैंने खुद ने सुना है अपने कानों से, तो क्या हो गया? कई चीज़ें सुनी हुई होती है लाइफ में, सब पे थोड़ी भरोसा करते रहेंगे भाई। बहुत सी चीज़ें सुनते हैं हम लोग तो। तुम एक काम करो, अपने कानों को बंद रखो। You know, आप थोड़े से अजीब हैं, बहुत अजीब अजीब बातें करते हैं, अजीब से क्वेश्चन पूछते हैं जो समझ से बाहर है। अब बेटा मुझे तो बात करना पसंद है, तुम चाहो तो जवाब मत दो, गेट खुला है, चाहो तो चले जाओ या फिर खड़े रहो। हाँ, लेकिन वो कुछ बोलता नहीं आगे। मेरे पास एक मधुमक्खियों का छत्ता है, तुम देखना पसंद करोगे? लोगों को लगता है कि वो बज़ की आवाज़ करती है, लेकिन एक्चुअली वो गाती है। मैंने बहुत पास से सुना है उनको। अच्छा, अगर तुमने मुझे देख लिया होता कि मैं अंदर हूँ, तुम तो शायद अंदर ही ना आते। नहीं, ऐसा तो नहीं है। मतलब बिना पूछे किसी की प्रॉपर्टी में अंदर थोड़ी आ सकते हैं। ये कोई रीज़न नहीं है, तुम तो आ रहे थे। एक्चुअली मुझे पसंद नहीं है ज़्यादा लोगों से मिलना, उनका ऐसे घूर घूर कर देखना मुझे पसंद नहीं है। तो बेटा तुम एक काम करो ना, खुद को एक रूम में लॉक कर लो। जैसे एक बंदे ने किया था, मैं एक बंदे को जानता था जिसने अपने आप को रूम में बंद कर लिया था, क्योंकि वो हर चीज़ से डरता था। उसे लगता था कि अभी मैं बाहर जाऊंगा तो बस मुझे कुचल देगी, या फिर कोई गधे ने मुझे लात मार दी तो क्या होगा, या कुछ हो जाए, कुछ हो जाए, कोई भी एक्सीडेंट हो सकता है ना, या फिर बिजली उस पर गिर जाए। ये सब डर की वजह से वो घर में ही रहता था और अपने कमरे में बिस्तर में जाके सो गया। हमेशा के लिए वो कमरे में ही रहा? नहीं, वो थोड़े टाइम के लिए कमरे में रहा। फिर फिर क्या हुआ? फिर वो जिस जगह सोया हुआ था वहाँ पर एक फ़ोटो थी, दीवार पर टंगी हुई थी फोटोग्राफ, जो आकर उसके सर पे गिरी, बहुत भारी थी, वो मर गया। डैडी ये कहानी सुनकर बहुत हंसने लगा। ये बड़ी कमाल की स्टोरी थी।
You see ऐसा होता है। लेकिन अभी भी आप अजीब बातें ही करते हैं सर, मैं नहीं कहूँगा कि आप अच्छी बातें करते हैं। हाँ कुछ लोग समझते हैं मेरी बातों को अजीब। वैसे आप अपने पूरा दिन कैसे बिताते हैं, क्या करते हैं यहाँ पर? धूप में बैठा रहता हूँ, किताबें पढ़ता हूँ। अभी तुमने कहा मेरा घर खाली है, लेकिन अंदर जाके देखो बहुत सारी बुक्स पड़ी हैं। मैंने नोटिस किया आपकी खिड़की पर पर्दे नहीं हैं। हाँ, क्योंकि मुझे पसंद नहीं है। मुझे नेचुरल चीज़ें पसंद है, हवा, लाइट, ये सब चीज़ें। हाँ, मुझे भी पसंद है। चलो कुछ तो पसंद है तुमको। सर, मैंने अपने फैमिली मेम्बर्स को अपने पीठ पीछे बात करते हुए सुना है कि मैं अपनी लाइफ में क्या करूँगा उनके जाने के बाद, इस वर्ल्ड को कैसे फेस करूँगा, कैसे सर्वाइव करूँगा इस वर्ल्ड में, जैसे मैं डरता रहता हूँ, भागता रहता हूँ। अरे बच्चे, तुम्हारे हाथ हैं, पैर हैं, दो हाथ हैं, दो पैर हैं, कान है, आँख है, ज़ुबान है, दिमाग है, और क्या चाहिए तुमको सर्वाइव करने के लिए? जैसे चाहिए वैसे जियो, बाकियों की तरह जियो, चाहे उनसे अच्छा जियो, लेकिन कैसे? जैसे मैं जी रहा हूँ। कोई दोस्त है आपका? हाँ बहुत हैं, सैकड़ों हैं। कैसे? आप तो अकेले रहते हो। अरे बहुत हैं, यहाँ पर लोग आते हैं, बच्चे भी आते हैं, हर कोई जो भी यहाँ पर आता है मेरा दोस्त है। जैसे तुम आए हो, लेकिन सर मैं आपका दोस्त नहीं हूँ। तुम हो, आप तो मुझे जानते भी नहीं, मैं कहाँ से आया हूँ, मेरा नाम भी नहीं जानते। हाँ तो नाम पता एड्रेस जानने का मतलब क्या है? फ़ाइल बनानी है क्या? दोस्तों की फ़ाइल बनानी है? चाहो तो बता दो, नहीं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सर मेरा नाम डैरी है। अच्छा डैरी, अच्छा नाम है। आपको मानना है मानो अपना दोस्त मुझे, लेकिन मैं नहीं मानूंगा। इवन मैं तो यहाँ पर आऊँगा भी नहीं फिर से कभी। पर डैरी बताता है कि कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनसे वो बहुत नफ़रत करता है। तो मिस्टर लैम बोलते नहीं बेटा, नफ़रत मत करना किसी से, क्योंकि ये एसिड से भी ज़्यादा ख़तरनाक है। एसिड ने तो तुम्हारा एक आधा चेहरा जलाया है, वो नफ़रत जो है वो तुमको पूरा जला देगी। लेकिन सर आपको पता है, जब मेरे पैर का इलाज हुआ था तो वहाँ पर कुछ लोगों ने मुझसे कहा था कि तुमको अपने जैसे लोगों के साथ नहीं रहना चाहिए, मतलब अंधों को अंधों के साथ रहना चाहिए, पागलों को पागलों के साथ में, ऐसे जले हुए फेस वालों को जले हुए फेस वालों के साथ में। तो मिस्टर लैम बोले अच्छा, और लंगड़ों को लंगड़ों के साथ में। <laughs> कैसी दुनिया बनाने की बात कर रहे हैं ये लोग, क्या बकवास है। जले हुए चेहरे वाला जले हुए चेहरे वालों के साथ में रहेगा तो सेम हो गया, क्या बकवास है, सब अलग अलग हैं अपने आप में, ऐसा मिस्टर लैम बोलते हैं उसको। लेकिन आप इतना सब कैसे सोच लेते हो सर? देखता हूँ, सुनता हूँ, पढ़ता हूँ, उसी सबसे। वैसे सर आपका घर बहुत अच्छा है, मैं भी चाहता हूँ कि फ्यूचर में मेरा भी ऐसा घर हो। तो बेटा दरवाजे खुले हैं, कभी भी आ जाओ। लेकिन सर ऐसा बोलने से मेरा थोड़ी हो जाएगा घर, सब तुम्हारा है, जो मेरा है वो सबका है। मतलब जब आप यहाँ पर ना भी हो तभी मैं आ सकता हूँ यहाँ पर। हाँ बहुत लोग आते हैं, आ जाना, बैठे रहेंगे यहाँ पे, मिल जाएंगे, तुम दोस्ती बना लेना उन लोगों से। अरे नहीं, वो तो मेरा चेहरा देखकर भाग जाएंगे।
हो सकता है भाग जाएं, हो सकता है ना भी भागें, जैसे मैं नहीं भागा। अब ये रिस्क तो लोगों को फेस करने का तुम्हें लेना पड़ेगा। जैसे मैं तुम्हें देखकर नहीं भागा, शायद दूसरे भी ना भागें। अब देखो, मैं ही जब गलियों से गुजरता हूँ तो छोटे बच्चे मुझे चिढ़ाते हैं लंगड़ा लैम बोलकर, लेकिन वो सब भी मेरे दोस्त हैं। यहाँ मेरे गार्डन में आते हैं वो। पता है क्यों? क्योंकि मैं उनसे नहीं डरता, इसलिए वो मुझसे नहीं डरते। अच्छा तो आप एक पैर के साथ में सीढ़ी पर कैसे चढ़ते हो? अरे बेटा, बहुत तरीके हैं और बहुत टाइम, धीरे धीरे मैं सब सीख गया हूँ। अच्छा, और गिर गए तो? तो क्या, गिर गया तो गिर गया। मैं आपकी मदद कर सकता हूँ, लेकिन अभी मुझे बहुत देर हो रही है, मेरा घर बहुत दूर है, मेरी माँ मेरा इंतज़ार कर रही होगी। चिंता करते हैं तुम्हारी, क्या फालतू की टेंशन लेते हैं, चिंता करते हैं। तो जाओ, वापस जाओ, बता के आओ अपनी माँ को कि मैं यहाँ पर हूँ, मदद कर रहा हूँ मिस्टर लैम की। लेकिन मेरा घर बहुत दूर है। अच्छा तो क्या, कम से कम तुम्हारे पैर तो हैं, भाग के जाओ, दौड़ के आओ। हो सकता है सर मैं वापस भी ना आ पाऊँ, वो मुझे आने नहीं देंगे। अच्छा, वो तुम्हें आने नहीं देंगे, वो तुम्हें आने नहीं देंगे या तुम आना ही नहीं चाहते? खैर बच्चे, अभी मुझे अपनी मधुमक्खियों के पास जाने में देरी हो रही है, मैं उनके पास जा रहा हूँ। अब डैरी जाते जाते बोल रहा है, वैसे सर मुझे नहीं लगता आपके पास यहाँ पर कोई आता होगा, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप ज़िंदा हो भी या नहीं। तो वो बोलता है, तुमको जो अच्छा लगे वो सोचो, बताओ तो फिर कौन आता है, नाम बताओ। टॉम आता है, हैरी आता है, डिक आता है, बहुत सारे लोग आते हैं। वैसे मिस्टर लैम मैं आपको बता दूं, मुझे लग रहा है कि आप पागल हो। अच्छा बहाना है वापस ना आने का। नहीं, मैं एक्सक्यूज़ नहीं दे रहा, आप नॉनसेंस बातें करते हो। फिर वो मिस्टर लैम से बहस करने लग जाता है, लेकिन मिस्टर लैम कोई जवाब नहीं देते। डैरी अकेले खड़ा रहता है, लेकिन अकेले में इस आदमी की वो तारीफ़ करता है कि क्या आदमी है, पहला ऐसा आदमी मिला जिसको मेरे फेस से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फिर वो चिल्ला के बोलता है, मिस्टर लैम मैं जा रहा हूँ, लेकिन मैं लौट कर आऊँगा। आपकी तरह मेरे पास टिन का पैर नहीं है जो चल भी ना पाऊँ, मैं दौड़ के जाऊँगा, भाग कर आऊँगा। फिर वो भाग कर अपने घर चला जाता है। और यहाँ पर मिस्टर लैम अपनी मधुमक्खियों से बोलते हैं, बोलते तो सब हैं लेकिन आता कोई नहीं। वो अपने घर जाकर अपनी माँ से बात करने लगता है कि मुझे वहाँ जाना है। अब उसका बिहेवियर काफ़ी चेंज हो चुका है, उसकी माँ उसे वापस जाने से मना करती है, लेकिन वो बोलता है कि आपको डर किस बात का लग रहा है, मैं वहाँ जाऊँगा? नहीं, तुम वहाँ नहीं जाओगे। क्या बोला वो तुमसे? मुझे ऐसी बातें बताई जो ज़रूरी हैं, यहीं रहो, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। अब उसकी खुद की माँ उसे डिस्करेज कर रही है, तो उसकी माँ बोलती है शायद अपने फेस की फ्रस्ट्रेशन की वजह से तुम ऐसा सब कुछ बोल रहे हो। वो बोलता है लेकिन मेरे चेहरे से इसका क्या लेना देना है, मुझे जो पसंद है वही मैं करूँगा, लोगों के हिसाब से नहीं चलूँगा, मैं वापस जा रहा हूँ उनकी हेल्प करने के लिए। नहीं नहीं, आज मैं अगर नहीं गया ना तो दुनिया में कभी बाहर ही नहीं निकल पाऊंगा। और वो वहाँ से चला जाता है, भागता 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 वहाँ पर पहुँचता है मिस्टर लैम की गार्डन में। लेकिन वहाँ पर जाकर ये जब गेट को धक्का देता है, गेट खोलता है, तो वहाँ जाकर क्या देखता है, मिस्टर लैम नीचे गिरे हुए थे। सीढ़ी टूटने की वजह से वो ज़मीन पर गिर गए थे और उनकी गर्दन टूट गई थी शायद। वो गुजर गए थे और ये अधमरी हालत में उनको देखता रह गया। ये उनके पास में जाता है और बोलता है, मिस्टर लैम, मैं आ गया। अरे उठकर देखो तो सही, मैं आ गया। और रोने लगता है।